ओम शान्ती आज की तारीख है ग्यारा बारा चवदा और आज की ज्ञान मुर्ली का सिर्शक मीथे मीथे शिव बाबा ब्रह्मा बाबा के द्वारा परम सिक्षक बन करके हमें ज्ञान मुर्ली सुनाकर पढ़ाई पढ़ाते हैं तो बाप दादा कहते हैं मीथे बच्चे तुम अभी पढ़ाई पढ़ रहे हो ये पढ़ाई है पतीत से पावन बनने की तुम्हें ये पढ़ना है और पढ़ाना है सिर्फ पढ़ाई पढ़के बैठनी जाना है, लेकिन औरों को भी पढ़ाना है, रश्न है, दुनिया में कौनसा ज्ञान होते हुए भी अज्ञान अंधियार है, उत्तर है मारा का ज्ञान, जिससे विनाश होता है, मून तक जाते हैं, चंद्रमा तक जाते हैं, ये ज्ञान बहुत है, लेकिन नई दुनिया और पुरानी दुनिया का ज्ञान किसी के भी पास नहीं है, सब ज्ञान अंधियारे में है, सभी ज्ञान नेटर से भी अंधे है, तुमें अभी ज्ञान का पिसरा नेटर मिला है, तुम नौलिज़फुल बच्चे जानते हो, उन कि ब्रेन में विनाश की ख्यालते हैं और तुम्हारी बुद्धी में स्थापना के ख्यालते हैं धारना के लिए मुख्यसार के दो बिंदू नमबर एक बिंदू है बाप इस दादा में प्रवेश हो दादा मिंच बड़ा भाईविस्ट अर्थ होता है तो ब्रह्मा बाबा में प्रवेश हो बाप इस दादा में प्रवेश हो हमें मनुष्य से देवता अर्थात विकारी से निर्विकारी बनाने के लिए गीता ज्यान सुना रहे है इसी मिस्टए से रमन करना है स्री मत पर चलकर स्रेष्ट गुणवान बनना है तो हम रोज सत्य गीता ग्यान सुनकरके अर्थात श्रीमत भगवत गीता का ग्यान रोज सुनते हैं नमबर दो है याद की यात्रा से बुद्धी को सोने का बर्तन बनाना है ज्ञान बुद्धी में सदा बना रहे उसके लिए क्या करना है बाबा कहते हैं, मुरली पढ़नी वा सुननी है आशा करती हूँ आप सभी, रोज मुरली पढ़ते भी होंगे और सुनते भी हैं, अभी तो एसेंस अफ मुरली सुन रहे हो परम तो पूरी मुरली भी अवश्य सुनते होंगे वर्दान है आज का, अपने मस्तक पर सदा बाप की दुआओं का हाथ अनुभो करने वाले माश्टर विग्न विनाशक भव, गणिश को विग्न विनाशक कहते हैं, विग्न विनाशक वही बनते, जिनमें सर्वशक्तिया हैं, सर्वशक्तियों को समय प्रमान कार्य में लगाओ, तो विग्न ठहर नहीं सकते, कितमे भी रूप से माया आवे, लेकिन आप नौलिङफुल बनो, नौलिजफुल आत्मा कभी भी माया से नहीं सकती, जब मस्तक पर बाप दादा की दुआओं का हाथ है तो विजय का तिलक लगा हुआ है पर्मातम हाथ और साथ विग्न विनाशक बना देता है स्लोगन है स्वयम में गुणों को धारन कर दूसरों को गुणदान करने वाले ही गुण मूरत है अच्छा मीथे मीथे सिखिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉर्निंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार गुद मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते ओम शंती